नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको सर्दियों में रूखी त्वचा की समस्या से निजात पाने के लिए कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में बताएंगे। चेहरे की रूखी त्वचा सर्दियों के मौसम में और भी ज़्यादा शुष्क हो जाती है, जिसमें इसे अतिरिक्त देखभाल की ज़रूरत होती है। ज़्यादा समय तक सूर्य के संपर्क में रहना, सूर्य की हानिकारक अल्ट्रावायलेट किरणें त्वचा को नुकसान पहुंचाने के साथ-साथ त्वचा को शुष्क भी बना देती हैं। लेकिन दोस्तों, आज हम आपके लिए कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे लेके आए हैं जिन्हें अपनाकर आप इस समस्या से निजात पा सकते हैं। तो आइए जानते हैं ऐसे ही कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में। सबसे पहले एक निवेदन उन सभी दर्शकों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, कृपया हमारे चैनल की सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारी द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, आप dry skin से निजात पाने के लिए तिल के तेल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसके लिए आप एक चम्मच तिल के तेल में थोड़ी सी क्रीम मिला लीजिए। दोस्तों, अगर आप इसमें क्रीम को मिलाते हैं तो इसका परिणाम और भी अच्छा मिलेगा आपको। अब इस मिश्रण को अपने चेहरे और गर्दन पर लगाकर 20 मिनट तक हल्का मसाज कीजिए, फिर सादे पानी से धो लीजिए। बेहतर परिणाम पाने के लिए सप्ताह में इसे 3 से 4 बार इस्तेमाल कीजिएगा। अंडा सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है और साथ ही ये स्किन के लिए भी बहुत ही अच्छा माना जाता है। अंडे का पीला हिस्सा लगाने से चेहरे की ड्राइनेस कम हो जाती है। यह स्किन के लिए आवश्यक प्रोटीन तो प्रदान करता ही है, साथ ही स्किन पर कसाव भी लाने में मदद करता है। नारियल तेल त्वचा के लिए बहुत ही प्रभावशाली माना जाता है क्योंकि इसमें त्वचा संबंधित हर एक समस्या से जुड़ा समाधान होता है। ये स्किन को हाइड्रेट करने के साथ-साथ नमी बरकरार रखने में भी मदद करता है। अगर आपकी dry skin है तो नारियल तेल लगाकर एक दिन या फिर कुछ घंटों के लिए इसे छोड़ दीजिए और फिर शावर ले लीजिए। आप इसका असर पहले या दूसरे दिन से ही महसूस करने लगेंगे।
दोस्तों, आप इसके लिए पपीते का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसके लिए पपीते का एक स्लाइस काट लीजिए और इसे अपनी स्किन पर रखकर सर्कुलर मोशन में मसाज कीजिए। दोस्तों, पपीते का इस्तेमाल आप रोज़ कर सकते हैं क्योंकि इससे कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते हैं। दोस्तों, आप रूखी त्वचा के लिए दूध की मलाई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दूध की मलाई मिलाकर अच्छी तरह इसे फेंट लीजिए, फिर इसे चेहरे और गर्दन पर लगाएं। इससे चेहरे का रूखापन बहुत जल्दी दूर हो जाता है। दोस्तों, आप चाहें तो इसमें अरंडी का तेल या फिर जैतून का तेल भी मिला सकते हैं। इससे आपको और फ़ायदा मिलेगा। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।